एयर इंडक्शन प्रणाली। नमस्ते। motorcycle में एयर इंडक्शन प्रणाली के इस सत्र में आपका स्वागत है। इस सत्र में हम motorcycle और उसके मुख्य घटकों में एयर इंडक्शन प्रणाली के महत्व को सीखेंगे। मोटर बाइक में एयर इंडक्शन प्रणाली कहीं न कहीं मनुष्यों की श्वसन प्रणाली से बहुत अच्छी तरह से जुड़ी हो सकती है। अगर हम मशीन के रूप में हमारे शरीर के बारे में सोचते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम सांस लेते हैं। सांस हमारे शरीर में हर कोशिका को हवा की आपूर्ति करती है, जिससे हमें दिन प्रतिदिन काम करने के लिए ऊर्जा मिलती है। स्वच्छता और हवा की मात्रा जो हम सांस में लेते हैं, उसका हमारे शरीर के कार्यों की दक्षता के साथ बहुत कुछ संबंध है। मानव श्वसन तंत्र का कार्य फेफड़ों में ऑक्सीजन लाना और शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड निकालना है। वातावरण की हवा में बहुत सारी धूल और गंदगी के कण होते हैं। फेफड़ों को अधिकतम ताज़ा हवा प्रदान करने के लिए हमारे पास नाक में प्राकृतिक फिल्टर होते हैं, ताकि हम सांस लेने वाली हवा से एलर्जन, प्रदूषक, धूल और धुआँ साफ कर सकें। motorcycle को भी काम करने के लिए सांस लेने की ज़रूरत है। मोटरसाइकिलों को चलने के लिए ऊर्जा अपने इंजन से मिलती है। इंजन के अंदर कार्बोरेटर से ईंधन वायु मिश्रण जलता है। हीट ऊर्जा पैदा होती है, जिसे पहिया को चलाने के लिए मैकेनिकल ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। इंजन में जितनी ज़्यादा हवा जाएगी, उतनी ही कंबशन प्रक्रिया की कुशलता में वृद्धि होगी, जो ज़्यादा पावर पैदा करेगी। यदि प्रदूषित वायुमंडलीय हवा सीधे इंजन में चली जाती है तो गंदगी इंजन के अंदर घर्षण पैदा करेगी और अंततः इसे नुकसान पहुंचाएगी। motorcycle में एयर इंडक्शन प्रणाली का कार्य इंजन में साफ हवा को सही से बहने देना है। चलिए एयर इंडक्शन प्रणाली के घटकों और काम पर एक नज़र डालते हैं। एक मूल एयर इंडक्शन प्रणाली में एक एयर फिल्टर और कार्बोरेटर के लिए एक कनेक्शन ट्यूब शामिल है। इसके अतिरिक्त कुछ मॉडल में एयर इनटेक ट्यूब और एक एयर बॉक्स हो सकता है। एयर फिल्टर को इस प्रकार से बनाया गया है कि यह किसी भी तरह से हानिकारक मलबे को इंजन सहित कहीं से भी प्रवेश न करने दे। वायु फिल्टर को ऐसे डिजाइन किया गया है कि एयर फ्लो को अधिकतम करते समय दूषित पदार्थों को बेहतर फिल्ट्रेशन प्रदान करें। पाँच माइक्रोन जितने छोटे धूल कणों को फिल्टर करते हुए आधुनिक एयर फिल्टर को ज़्यादा से ज़्यादा एयर फ्लो प्रवाह प्रदान करने के लिए डिज़ाइन किया गया है।
संदर्भ के बिंदु के रूप में इंसान के बाल का व्यास लगभग 50 माइक्रोन होता है। अब चलिए motorcycle में इस्तेमाल किए गए एयर फ़िल्टर के प्रकारों पर नज़र डालते हैं। तीन प्रकार के एयर फ़िल्टर हैं: paper filter, polyurethane foam filter और कॉटन फ़िल्टर। पेपर फ़िल्टर आमतौर पर प्लीट किए होते हैं और धातु के साथ उन्हें लगाने से उनका आकार सही हो सकता है। यह सस्ते होते हैं और अक्सर सर्विस के समय बदले जाते हैं। फोम फ़िल्टर लंबे समय तक चलते हैं। उन्हें साफ और पुनः उपयोग किया जा सकता है। फोम फ़िल्टर अक्सर प्रभावी धूल फ़िल्टर होते हैं और आमतौर पर ये ऑफ रोड मोटरसाइकिलों में इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन सघन होने के कारण एयर फ्लो प्रतिबंधित होता है, खासकर अगर वे अक्सर साफ नहीं होते हैं तो। कॉटन फ़िल्टर महँगे होते हैं। व बेहतर कार्य के लिए उत्कृष्ट गंदगी फ़िल्टरिंग बनाए रखते हुए सिस्टम में ज़्यादा एयरफ्लो होने देते हैं। उन्हें हज़ारों मीलों के लिए साफ और दोबारा उपयोग किया जा सकता है। एक अच्छी तरह से रखरखाव किया हुआ कॉटन फ़िल्टर इंजन से भी काफ़ी समय तक चल सकता है। एयर फ़िल्टर की सर्विसिंग या उसको बदलना motorcycle की अन्य प्रणालियों को सबसे सही तरीके से चलने देने का तरीका है। यह सलाह दी जाती है कि फ़िल्टर सालाना या हर बीस हज़ार किलोमीटर पर बदले जाएँ, जो भी पहले आए। हम कैसे जानते हैं कि एयर इंडक्शन प्रणाली को बदलने का समय आ गया है? हम इन सवालों के जवाब देकर इसे जान सकते हैं। क्या motorcycle का कार्य पहले से खराब हो गया है? क्या motorcycle में कई रफ आइडल हैं? क्या motorcycle कम ईंधन दक्षता दिखाती है? क्या एयर फ़िल्टर में कोई संरचनात्मक क्षति है? इन लक्षणों में से कोई भी एयर फ़िल्टर को बदलने या साफ करने का संकेत हो सकता है। इसके साथ ही हम इस सत्र के अंत में आ गए हैं। इस सत्र में हमने सीखा एयर इंडक्शन प्रणाली का महत्व, एयर इंडक्शन प्रणाली के मुख्य घटक और काम, एयर फ़िल्टर के प्रकार।